जो पाकिस्तान और बांग्लादेश के लोग हैं या यूँ कह लें कि सरबराहान उनके दरमियान आपस में राब्ते जो हो रहे हैं उसका मकसद क्या है? क्या बांग्लादेश का रुझान भारत से हटकर अब पाकिस्तान की तरफ दोबारा होने जा रहा है? क्या
सब गाइस कैसे हो आप लोग? हम फिर वापस आ गए आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। अगर आप वीडियो का मेन हिस्सा देखना चाहते हैं तो वीडियो सीधा एक मिनट स्किप करके आगे करें और सीधे वीडियो के मेन भाग पर पहुंचे। दोस्तों, इस वीडियो में आप आगे देखेंगे पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच कुछ हलचल हुई, मतलब शेख हसीना ने पाकिस्तानी डिप्लोमेट से मुलाकात की और उसके बाद पाकिस्तानी मीडिया में इतने अजीब तरह के रिएक्शन आए कि देखकर काफ़ी खून खौला है। उस बारे में करेंगे आखिरी में बात, पहले वीडियो देखिए। और इस वीडियो में ये भी बात हो रही है कि भारत के खिलाफ जो बांग्लादेश में नफ़रत है वो इस तरीके की, मतलब उसी तरीके की इस वीडियो में बात हो रही है दोस्तों। तो वीडियो देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, comment बॉक्स में अपने सुझाव शेयर करना ना भूलें।
बांग्लादेश ये चाहता है कि पाकिस्तान से उसके ताल्लुकात बेहतर हों, और अगर ऐसा वो चाहता है तो भारत के साथ आखिर उनके ताल्लुकात में ऐसा क्या रखना आ गया कि उनका तवज्जो उनकी तवज्जो अब पाकिस्तान की तरफ हो रही है।
धन्यवाद दोस्तों।
तो इससे जुड़े कुछ सवालात हैं, जानने की जवाब कोशिश करते हैं। इमरान साहब, आपकी ऐसी क्या वजह नज़र आ रही है कि बांग्लादेश अचानक से कुछ पाकिस्तान के लिए सॉफ्ट कॉर्नर दिखा रहा है?
समीना, इसको समझने के लिए ना पहले थोड़ा सा माज़ी में जाना पड़ेगा।
हम्म।
आप देखें कि सुकूत ढाका जब हुआ तो इससे बड़ा सानहा ना पाकिस्तान के लिए कोई था ना बांग्लादेश के लिए, वो हिस्ट्री में नहीं जाते, बड़ी लंबी हिस्ट्री है।
हम्म। बिल्कुल ठीक। हम्म।
लेकिन उन्नीस सौ चौहत्तर में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और शेख मुजीब, इनके दरमियान एक एग्रीमेंट हो गया था। एग्रीमेंट क्या हुआ कि जनाब हम पाकिस्तान और बांग्लादेश माजी की तलखियों में नहीं जाएंगे और नए सिरे से अपना करेंगे। लेकिन उसके बाद जब हसीना वाजिद आई, हसीना वाजिद इक़्तिदार में आई तो वो उन्होंने दोबारा से सुकूत ढाका के वाक़यात और ये और सारे वो कहते हैं ना माजी में झांकना शुरू कर दिया और वही सारा रद्द-अमल शुरू हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
इनका झुकाव डायरेक्ट इंडिया की तरफ से।
हम्म।
अब इंडिया की मामला ये था कि इंडिया ने तो सारी साजिश रचा के ये सारा काम किया था, पाकिस्तान को दो लख्त किया था। तो इंडिया की तो हमेशा से ये कोशिश थी और इंडिया इसलिए इन्हें लॉलीपॉप भी देता रहता था, इन पे नवाजिशात भी करता था। लेकिन अब जब हालात का इन्हें अंदाज़ा हुआ और सी पैक को आप देखें और दूसरी चीज़ें, और जब इन्होंने देखा कि इंटरनेशनली इनके साथ इंडिया को क्या घिनौना खेल खेल रहा है, तो फिर हसीना वाजिद की भी आंखें खुली हैं और उन्हें भी ये पता चला कि जो मुसलमान होने के नाते और पाकिस्तान के साथ उनका एक मोहब्बत का ताल्लुक या मजहबी ताल्लुक और ये सारी चीज़ें हैं, जितना पाकिस्तान और बांग्लादेश की चीज़ें एक दूसरे के लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं, कभी भी हिंदू बनिया, कभी भी इंडिया उस तरह से, और ख़ास तौर पे फाशिस्ट हुकूमत जो मोदी की है उसमें तो कभी भी मुसलमानों के लिए कोई बेहतरी नहीं हो सकती।
अच्छा। हम्म। हम्म।
मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ पाकिस्तान और बांग्लादेश के लिए नहीं, पूरे खित्ते के लिए बड़ा खुश आइंद है। इन दोनों ममालिक में ताल्लुकात जो हैं जितने बेहतर होंगे उससे खित्ते में खुशहाली आएगी।
चलिए मैं हिलाली साहब से पूछती हूँ कि हिलाली साहब, इज़ इट सो सिंपल कि जी अचानक उन्हें रियलाइज़ हुआ कि चूंकि ये मुसलमान मुल्क है तो यही हमारे असल में दोस्त हो सकते हैं, या कोई आपको रीजंस उसकी कुछ और नज़र आती हैं?
नहीं। नहीं, नहीं, नहीं।
जी क्या वजह है फिर?
ये देखिए, पहली बात यह है कि वो उसने एम्बेसडर को नहीं बुलाया।
हम्म।
वो बेचारा एम्बेसडर तीन महीने से ठहरा हुआ था अपॉइंटमेंट लेने के लिए और बड़े देर के बाद उसने दिया। ये हसीना वाजिद, ये कठपुतली है हिंदुस्तान की और ये मत समझिए कि इसके वजह से ये ये ओवरचर पाकिस्तान की तरफ हुआ है। ये ओवरचर इसलिए हुआ है कि बंगाली मुसलमान जो है वो हिंदू राज से नफरत करता है। बंगाली मुसलमान, आप भूल भूल नहीं, भूले नहीं, बंगाल ने मुस्लिम लीग ढाका में फाउंड का फाउंडेशन था, ढाका में अंदर हुआ और बंगाल ने पाकिस्तान बनाया।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
ये पंजाब जो है ये तो सिकंदर हयात के ज़माने में ये हिंदुओं वो ये वो यूनियन पार्टी के साथ इनका कोलिशन गवर्नमेंट था।
हम्म।
ये तो पता नहीं पाकिस्तान के लिए वोट भी करते जो नहीं, जो आप जो ओन अप कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए इतना, मैं तो कहता हूँ कि पता नहीं था उस वक्त क्या होता, रेफ, वो, वो, वो भी हम मार्जिनली जीते, वो जो रेफरेंडम जो भी था वो जो हुआ था उधर। तो नहीं, ये कठपुतली है, ये हिंदुस्तानी कठपुतली है और इसका कुछ नहीं है, ये बंगाल के अवाम का प्रेशर है, नंबर वन। दूसरी बात है कि क्यों हुआ ये प्रेशर, वो इसलिए हुआ है कि आपको मैं बताना चाहता हूं कि ये इंडियन मुस्लिम्स के आसाम में जो मुसलमान हैं, ये हिंदुस्तान मोदी क्या कह रहा है, उनको निकाल रहा है उधर से। वो कह रहा है तुम मुसलमान, ये तुम बंगाली, तुम इंडियन नहीं हो, जाओ वापस बांग्लादेश। ये असम के आसाम के मुसलमानों को ढकेल रहा है और वो इंटू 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 बांग्लादेश। वो जाहिर है वो बड़े नाराज़ हैं, वो कह रहे हैं यार ये किस किस्म का आदमी है। तीसरी बात यह है कि फराका और गैंजी, फराका में उन्होंने एक वाटर, वो जो पुराना डिस्प्यूट है पाकिस्तान, अभी तक वो रिजॉल्व नहीं हुआ है। उसका काफ़ी हद तक उन्होंने जो पानी गैंजीज से आ रहा है बांग्लादेश के अंदर, उन्होंने कम कर दिया है आ, सर्दियों में।
हम्म।
और तीसरा एक और रिवर है जो सिक्किम और वेस्ट बंगाल से निकलता है और जो रागनपुर डिस्ट्रिक्ट बंगाल से आता है, उसका फ्लो उन्होंने तो ब्लॉक किया हुआ है विंटर में, माने समझे कुछ नहीं है।
हम्म। अच्छा।
तो ये ये होता है उनके, अगर आप इनके साथ दोस्ती करें ना तो ये मिलता है आपको, नॉट एट ऑल।
हम्म। बिल्कुल, यानी कि
ये वही
अच्छा
वो भी
है, वही है
मैं एक एक मिनट।
सिंसियर नहीं।
अच्छा अच्छा हिलाली साहब, हिलाली साहब, अच्छा हिलाली साहब, एक जो चीज़ बड़ी यहाँ मैं जब सिटीजनशिप एक्ट इंडिया ने लागू किया है ना, उसके बाद बांग्लादेश में एक टिल्ट आया, एक चेंज आया है, क्योंकि उसको बांग्लादेश समझता है कि इससे बराह रास्त इन ये इफेक्ट
कठपुतली हिंदुस्तान की। हाँ, I am सॉरी, कोई ऐसा नहीं हुआ है। जी जी हम्म हाँ हाँ
हम्म।
होते हैं, इसीलिए बांग्लादेश ने अब उनके साथ नाराज़गी की।
सही, यस
उसकी जो वाज़ेह मिसाल या सबूत है वो ये है कि वहाँ जो उनका शहर है सिलहट, वहाँ पे जो एयरपोर्ट बनना था पहले इंडियन कंपनी बना रही थी, लेकिन अब उन्होंने वो जो उसका ठेका है वो दे चाइनीज कंपनी को दे दिया।
हम्म।
अब चाइना बना रहा है, चाइना का जो रोज बरोज वहाँ पे असर रसूख बढ़ रहा है, उसकी वजह से भी इंडिया के पेट में बड़े मरोड़ उठ रहे हैं।
हाँ,
हम्म।
और वो अब बंगला
वो भी जरा आर्म ट्विस्ट कर रहा
very
सुन ले, हाँ
है
good point,
जी, अब हाँ जी सुन ले, सुन ले एक सेकंड।
बांग्लादेश की। मैं एक ब्रेक ले लूं, इंटरेस्टिंग डिस्कशन है।
very good point, या
अब अब इशू ये है कि चाइना का जब वहाँ असर रसूख बढ़ेगा और चाइना का अगर आप हित्ते में देखेंगे, सिर्फ बांग्लादेश में नहीं, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, सारे मामले में जब उसका असर रसूख बढ़ रहा है तो इंडिया को उसकी तकलीफ हो रही है।
ठीक।
इसीलिए ये जो पाकिस्तानी सफ़ीर मिला, आपको याद होगा जब सिटीजनशिप एक्ट आया था, एक मिनट सिर्फ, तो उस वक्त क्या हुआ था, इंडियन सफ़ीर ने मिलने की बड़ी दरख्वास्त की, लेकिन हसीना वाजिद उसको नहीं मिली।
इमरान साहब मैं ब्रेक ले लूँ। हम्म।
वो तीन महीने कहते रहे कि हमने मिलना है, मिलना है, मिलना है। लिहाजा अब मामला उस तरह के नहीं रहे जो माजी में थे।
चलिए मैं एक ब्रेक लेती हूँ, फिर मजीद भी आके बात हैं तो फिर होना क्या चाहिए, क्या वाकई इससे पाकिस्तान को फ़ायदा होगा और इनके दोनों ममालिक के ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे? एक ब्रेक के बाद। Welcome back नाज़रीन। हिलाली साहब से जानते हैं, हिलाली साहब चले रीजंस अब जो भी हों, इंडिया बेवफाई करता है हमेशा की तरह की जो भी वजह वजूहात, आपको लगता है पाकिस्तान के साथ बांग्लादेश के जो मामलात हैं वो नॉर्मलाइज हो जाएंगे, अच्छे हो जाएंगे ताल्लुकात?
देखिए, आपको मैं बताना चाहता हूँ कि उस औरत ने, ये हसीना ने क्या कहा जब हमारे एम्बेसडर से खुदाहाफिज़ी कर रही थी। हमारे एम्बेसडर को कहती है, और ये छपा है कि हम बांग्लादेश में उम्र भर तक नहीं बरे भूलेंगे जितने लोगों को तुमने मारा है बांग्लादेश में, माने जो लोग मारे गए हैं बांग्लादेश में, उसका मतलब ये था जो पाकिस्तानी पाकिस्तानियों ने मारा है।
हम्म। अच्छा। हम्म। ठीक ठीक।
काश के काश के मैं उस वक्त होता तो मैं उसे कहता, और मैं आपको मिसेस प्रेसिडेंट मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि मेरा सीएसपी कलीग मोहम्मद इकबाल को जिस तरीके से आपकी मुक्ति बाहिनी ने।
तो दोस्तों यहाँ पर ये वीडियो का होता है दी एंड। अब करते हैं इस वीडियो के बारे में बात। पहले इस हरामखोर के बारे में बात करते हैं जो हर बार ये कुछ पाकिस्तानी है, इनके दिमाग में कुछ भी नहीं है, बस हिंदू बनिए, हिंदू बनिए की साजिश, इनके अंदर नफ़रत कूट कूट के भरी है। हालांकि इनका डीएनए निकलेगा तो ये डीएनए में समझ जाइए अब क्या बात करूँगा मैं। ये वही है हरामखोर जो मतलब डर कर अपनी तलवार के दम पर धर्म छोड़कर चले गए, ये वही हरामखोर हैं आज ये जहर उगल रहे हैं। और ये बांग्लादेश के बारे में अभी जो शेख हसीना ने पाकिस्तानी डिप्लोमेट से मुलाकात की, उसके बाद इतनी इतनी अजीब तरीके की बात करने लगे कि बांग्लादेशियों के मतलब अंदर से नफ़रत करते हैं हिंदुस्तानियों से, हिंदुओं से, ये वो जमाने भर की बातें आपने इनके वीडियो में सुनी होगी। तो दोस्तों आपको पता होगा कि बांग्लादेश में एक रिएक्शन तो आया था, जो बांग्लादेश की इस्लामी पार्टी है, इस्लामी ग्रुप हैं, जो कट्टरपंथी हैं, उनका रिएक्शन भारत के खिलाफ आया था। इसमें कोई दो राय नहीं है, इससे कोई मुंह पीछे भागा नहीं जा सकता। आपको पता होगा कश्मीर और 370 के खिलाफ बांग्लादेश में काफ़ी प्रदर्शन होते रहते हैं। अभी जो आर्ट एनआरसी और जो सीएए के खिलाफ बांग्लादेश में काफ़ी प्रदर्शन हुए थे। मोदी की विज़िट थी, जो मोदी साहब की जो विज़िट थी, आपको याद होगा बांग्लादेश में जाने से पहले, कुछ दिन पहले तो कोरोना जब आया था उस टाइम पे बांग्लादेश में काफ़ी प्रदर्शन हो रहे थे और उसके वीडियो भी आ रहे थे, आपको याद होगा। तो इसमें कोई दो राय नहीं है, एलिमेंट तो है और वो रहेगा, क्योंकि आपको पता है बांग्लादेश इस्लामिक कंट्री है, पाकिस्तान इस्लामिक कंट्री है, अफगानिस्तान इस्लामिक कंट्री है, तो यहाँ पे काफिरों के खिलाफ एक एलिमेंट रहेगा, उसमें कोई दो राय नहीं है, वो इनबिल्ड है, उससे आप भाग नहीं सकते। हालांकि ये विरोध कभी आपको यूएई में नहीं दिखेगा, आपको ये सऊदी अरेबिया में विरोध नहीं दिखेगा, आप माने ना माने वहाँ विरोध नहीं दिखेगा। लेकिन यहाँ के जो है ना, यहाँ के जो इस्लामिस्ट हैं या मुस्लिम हैं, ये उनसे भी बड़े वाले, मतलब बड़े वाले इस्लामिस्ट हैं, मतलब इन्होंने ही सब कुछ, सब कुछ इनको पता है, बाकियों को नहीं पता है। तो इस तरीके की बातें हैं। और बांग्लादेश ने, बांग्लादेश भारत के रिलेशनशिप तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन एनआरसी के बाद उन्होंने कुछ रिएक्शन दिया था इसका, तो इसमें गलत क्या है, वो भी रिएक्शन देंगे, हम भी देंगे। और आपको पता है बांग्लादेश से बहुत सारे बंगाली यहाँ पे घुसे हैं, और जब उन्नीस सौ इकहत्तर की वॉर हुई थी उस टाइम से घुसे हैं असम में, तो उसी के लिए एनआरसी लाया गया था। उसके विरोध में बांग्लादेश में कुछ प्रदर्शन हुए थे, गवर्नमेंट ने भी कुछ रिएक्शन दिए थे, तो उसी की बात ये लोग कर रहे हैं। और उसमें क्या है, भारत में जो लोग मतलब बाहरी हैं तो उनको बाहर निकाला जाएगा, चाहे वो रोहिंग्यान हो चाहे कोई हो। रोहिंग्यान के अगेंस्ट तो बांग्लादेश ने भी एक्शन लिए हैं, आपको पता होगा एक टापू में पूरे रोहिंग्यान को भेजा गया है। भारत में भी बहुत सारे घुसे हैं। पाकिस्तान इतनी बातें करता है मतलब ये इस तरीके की कि घुसपैठियों, और ये खुद, ये हमेशा खुद रोते हैं जब अफ़गानिस्तान में इन्होंने मतलब जिहाद फैलाया था, अफ़गानिस्तान से जो अफ़गानी रिफ्यूजी वापस आए थे, जो पेशावर में है, बहुत डिफरेंट डिफरेंट इलाके में है, कराची में बेचारे बहुत गरीबी से जी रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ ये लोग जब उनको भगाने की बात हमेशा अपने मीडिया में करते हैं कि इनको निकालो, ये ये हाँ ये नमक हराम है। आपने देखा होगा राशिद खान और जो भी पाकिस्तान के जो फैंस हैं, क्रिकेट फैंस हैं, राशिद खान या बड़े-बड़े अफ़गानी प्लेयर हैं, उनके comment बॉक्स में जाके लिखते हैं नमक हराम अफ़गानी, ये इस तरीके की बातें लिखते हैं और उनको निकालने की बात करते हैं। और यही बात जब इंडिया में अप्लाई होती है, मतलब इंडिया में तो एक।